ओक्सफेम की रिपोर्ट में अमीरों को लेकर बड़ा खुलासा हुआ है रिपोर्ट के अनुशार अरबपतियों की संपत्ती हर दिन 22,000 करोड रुपए बढ़ रही है इतना ही नहीं अगर इन पर 5 फीजदी का टेक्स लगा दिया जाए तो दो अरब लोगों की गरीबी खत् वहीं पिछले साल नॉम्बर तक भारती अरब पतियों की संपत्ती में 121 फीजदी का इजाफा देखा गया है ओक्सफेम ने वर्ल एकोनोमिक फोरम की वार्सिक बैठक के दोरान अपनी वार्सिक असमानता रिपोर्ट जारी की है जिसमें चौकाने वाला खुलासा हुआ है रिपोर्ट में बताया गया है कि दुनिया के एक फिजदी अमीरों की दौलत दो सालों में दुनिया के बाकी 99 फिजदी लोगों की तुल्ला में करीब दोगुनी तेजी से बढ़ी है इस रिपोर्ट में बताया गया है कि दुनिया के अमीरों की दोलत हर दिन 22,000 करोड रुपए बड़ी है वहीं दूसरी तरफ दुनिया के 170 करोड मजदूर महेंगाई से जूज रहे हैं औक्सफेम ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि दुनिया के अमीरों पर 5 फिजदी टेक्स लगाने से एक साल में करीब 1.7 लाग करोड रुपए कर्ठे किये जा सकते हैं ये दुनिया के करीब दो अरब लोगों को गरीवी रेखा से बाहर निकाल सकते हैं सर्वाइकल आफदा रिचेस्ट शीर्षक वाली इस रिपोर्ट में बताया गया है कि 2020 में 42 ट्रिलियन एवेस डॉलर की कमाई हुई है जिसमें दो त्याही संपत्ती दुनिया के सिर्फ एक फिजदी अमीरों के हिस्से में गई है रिपोर्ट के अनुसार पिछले दसक में दुनिया के एक फिजदी अमीरों ने दुनिया भर में कमाई गई कुल संपत्ती में से आधी परकबजा किया है